देखिए यहाँ पर दिया हुआ man can swim in still water at a speed of 5 kilometre per hour, 6 kilometre, बहुत बड़ी रिवर है भाई, हाँ 6 किलोमीटर वाइड रिवर है, flowing at a rate of 4 kilometre per hour. He heads in a direction making angle 60 degree with stream direction. तो देखिए भाई आ, ये स्ट्रीम का डायरेक्शन है, स्ट्रीम चल रही है 4 किलोमीटर पर आवर से, मैन चल सकता है 5 किलोमीटर पर आवर से विद रिस्पेक्ट टू वाटर। अब विड्थ है 6 किलोमीटर, 6 किलोमीटर ये विड्थ है। अच्छा भाई अब ये चल रहा है 127 डिग्री पर, तो ये अगर, अ, रिवर फ्लो से 127 पे चल रहा है तो अगर ये वन, तो ये एंगल आपका 53 आ जाएगा, है ना, 180 माइनस 127 ये 53 आ जाएगा। और इधर की तरफ होगी उसकी वेलोसिटी 5 और रिवर वेलोसिटी नहीं, नहीं उल्ट, उल्ट, गलत बोल दिया मैंने, आ, हाँ ठीक है, मैन की वेलोसिटी 5 ही है और रिवर वेलोसिटी 4 है जी, ठीक है। अब देखिए, अब पूछा है he will reach a point on the other bank. देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं इसका जो वी एक्स आएगा वो आएगा 4 माइनस फाइव कॉस फिफ्टी थ्री यानी कि 3, तो ये हो जाएगा one, one मी-, वन किलोमीटर पर आवर। और वी वाई आ जाएगा फाइव साइन फिफ्टी थ्री, तो फाइव साइन फिफ्टी थ्री सीधे सीधे 4 हो जाएगा। ओके, तो वी वाई हो जाएगा 4 किलोमीटर पर आवर और वी एक्स हो जाएगा 1 किलोमीटर पर आवर। अब देखिए क्या करना है यहाँ पे, देखिए आ, क्रॉस करने में जो टाइम लगेगा वो लगेगा y के अलोंग डिस्प्लेसमेंट जो कि 6 है अपॉन वेलोसिटी जो कि 4 है, दैट इज 1.5। 1.5 आर लगने वाले हैं और ऑब्वियसली, अ, अगर 1.5 आर लगने वाले हैं तो उसकी वेलोसिटी भी 1 किलोमीटर पर आवर है, तो वो इस पॉइंट पे नहीं पहुंच पाएगा, इस पॉइंट से 1.5 किलोमीटर, फाइव किलोमीटर आगे बढ़ के जाएगा, because time times velocity is 1.5। भाई इतना टाइम लग रहा है, और अगर वो एक आर में 1 किलोमीटर चलता है अलॉन्ग एक्स एक्सिस तो इतने टाइम में 1.5 किलोमीटर ही चलेगा। तो ये आपका 1.5 बिल्कुल सही आंसर है। तो ये कह रहा है अप स्ट्रीम नहीं डाउन स्ट्रीम, भाई उसको भाई, रिवर इधर चल रही है ना और इधर ही जा रहा है, इसका मतलब डाउन स्ट्रीम जा रहा है, uh, at a distance of 1.5 kilometre, right.